देखिए, बात <clears throat> हुई थी reflection of light की। तो रिफ्लेक्शन में क्या हुआ था? रिफ्लेक्शन, परावर्तन, उसमें क्या हुआ था कि लाइट जब किसी प्लेन सरफेस पे गिरती थी तो उसी मीडियम में रिबाउंड हो जाती थी, वापस आती थी। ऐसा होता था, हमने नहीं किया उसको, अपने आप होता था। केवल हमने उसकी प्रॉपर्टी देखी, क्या क्या वो प्रॉपर्टी को फॉलो करता था। तो हमने छोटे क्लासेस में तो प्लेन सरफेस से रिफ्लेक्ट कराया था, थोड़ा हम बड़े हो गए हैं बुजुर्ग टाइप के, तो हमने कॉनकेव और कॉन्वेक्स जो स्फेरिकल मिरर थे उनसे करा लिया, ठीक है। अब हमने देखा कि जब लाइट को एक ट्रांसपेरेंट मीडियम से दूसरे ट्रांसपेरेंट मीडियम में ले गए, एक ट्रांसपेरेंट मीडियम से दूसरे ट्रांसपेरेंट मीडियम में ले गए, तो हमने देखा लाइट वहाँ भी कुछ कुछ चेंज नज़र आया, कुछ गड़बड़ कर रही है। तो उसका नाम क्या दिया हमने? Refraction of light, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं refraction of light. Refraction refraction of light. अभी भी लाइट को हम क्या मान के चल रहे हैं? रे। लाइट एक रे के फॉर्म में चल रही है, एक एरो के फॉर्म में चल रही है। वेव के फॉर्म में मानेंगे तभी रिफ्रैक्शन होगा वहाँ पर, ठीक है। लेकिन उसका एक्सप्लेनेशन का तरीका जो है वो चेंज होगा। रिफ्रैक्शन क्या होता है पढ़ा है ना छोटे क्लासेस में, था कि नहीं था? क्या था कि जब लाइट किसी एक <clears throat> transparent medium से दूसरे ट्रांसपेरेंट मीडियम में जाता है जाती है तो अपने पाथ से डेविएट हो जाती है। अब जेंट जिधर भी हो डेविएट हो जाती है। ये जो लॉ है या ये जो फिनोमिना ऑफ लाइट है उसी को हम क्या कहते हैं? तो लिखिए जा कहानी, जब लाइट एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो अपने पाथ से विचलित हो जाती है, इसको हम अपवर्तन कहते हैं। When light goes from one transparent medium, केवल वन मीडियम की आप बात नहीं करेंगी, मतलब लाइट उस मीडियम में जा सके ऐसी कोई सिचुएशन होनी चाहिए। When light goes from one transparent medium to other transparent medium to other transparent medium, then <clears throat> then it deviates from its path, then it deviates from its path, deviates from its path. This phenomenon of light, this phenomenon of light is known as, this phenomenon of light is known as refraction of light. Refraction, अपवर्तन कहते हैं। आपने केवल डेविएट की बात की है, आपने ये नहीं बताया कि डेविएशन कैसा होगा। तो देखा यह गया कि अगर लाइट रेयरर मीडियम से, मतलब दो टाइप के मीडियम होते हैं, एक जो ज़्यादा घना हो, एक जो कम घना हो, जो भी आप माने। तो अगर वो मान लिया ये है आपका मीडियम डिवाइडर, <clears throat> ये रेयरर मीडियम है, ये डेंसर मीडियम है, ये लाइट ये नॉर्मल है, इस पॉइंट पे लाइट गिरी, इसको हम कौन सी लाइट कहते हैं? P Q, P O, incident ray, आपतित किरण। और डेंसर में जाएगी तो नॉर्मल की ओर झुक जाती है। ओ क्यू, ओ क्यू क्या कहेंगे? रिफ्रैक्टिंग रे, ठीक है। इसको कहते हैं नॉर्मल, लेकिन नॉर्मल तो कहीं भी हो सकता है। नॉर्मल का मतलब क्या होता है? किसी सरफेस के परपेंडिकुलर, लेकिन नॉर्मल कहाँ? At the point of contact. इसको कहते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस, क्या बोला, और इसको कहते हैं एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, ठीक है। देखो नए नए वर्ड्स आएंगे, ध्यान से पढ़िएगा। तो जब आपने कहा डेविएट्स फ्रॉम इट्स पाथ, तो दो तरीके से इसका डेविएशन होता है। आगे लिखिए, when light goes from rarer medium to denser medium, when light goes from rarer medium to denser medium, then it moves towards the normal, it moves towards the normal, it moves towards the normal when and vice versa। चलेगा vice versa, vice versa मतलब उसका उल्टा हो गया, ठीक है। अच्छा ये डायग्राम है, इस डायग्राम के बारे में थोड़ा सा लिख लेंगे आप। क्या क्या लिखेंगे कि it is incident ray, refracted ray, normal, point of incidence, angle of incidence, angle of refraction, आपतन आपतन कोण, अपवर्तन कोण, आपतित किरण, अपवर्तित किरण, आपतन बिंदु, अभिलंब। इन पॉइंट्स को नोट कर लीजिए। तो इसको कहते हैं refraction of light. आप पूरी बात लिखेंगे, एक मिनट, पहले आप लिखेंगे डेविएट्स फ्रॉम इट्स पाथ, और बाद में ये भी आपको पॉइंट करना पड़ेगा डेविएशन कैसा होता है। अब लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन बताएं, उसके पहले हमको एक कंसेप्ट बताना पड़ेगा जिसको कहते हैं refractive index, अपवर्तनांक। देखिए refractive index क्या होता है। refractive index में सबसे पहले आता है एब्सोल्यूट refractive index. एक वर्ड आएगा absolute refractive index, absolute refractive index. बहुत ध्यान से समझिएगा क्योंकि ये न्यूमेरिकल में आगे चल के ये कंसेप्ट बहुत दिक्कत करते हैं। एब्सोल्यूट निरपेक्ष अपवर्तनांक कहते हैं, ठीक है। इसका मतलब समझिएगा, इसमें लाइट जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाएगी ना, तो वैक्यूम से मीडियम में जाएगी। अब वैक्यूम को हम एयर को वैक्यूम मान लेते हैं, जबकि एयर वैक्यूम होती नहीं है, लेकिन हम मान लेते हैं वैक्यूम है। तो यहाँ लाइट एयर से या वैक्यूम से मीडियम में जाएगी। तो ये कह रहे हैं कि speed of light in vacuum to the speed of light in medium का जो रेशियो होता है, इसको कहते हैं एब्सोल्यूट refractive index उस मीडियम का, किसके रेस्पेक्ट में? एयर के रेस्पेक्ट में, वैक्यूम के रेस्पेक्ट में। हम एयर को वैक्यूम मान रहे हैं फिलहाल। इसको इंडिकेट किससे करेंगे? कुछ बुक्स में म्यू लिखा गया है, कुछ में एन लिखा गया है। एक ही वर्ड हम यूज यूज करते हैं एन, थोड़ा सा सस्ता वाला लगता है, म्यू लिख दें, अच्छा स्टैंडर्ड नाम थोड़ा सा रहता ना, तो एन लिखे दे रहे हैं एन। अब जरा देखिए इसका पहले समझिएगा, लाइट कहाँ से आ रही है? एयर से जा रही है। कहाँ को जा रही है? तो जिससे आ रही है ए, और जिसमें जा रही है मीडियम, मैं ग्लास मान लेता हूं, तो ए एन जी लिखा है। जब मैं ए एन जी लिखूंगा तो लाइट कहाँ से कहाँ जाएगी? एयर से ग्लास में जाएगी, एयर से ग्लास में जाएगी। तो पहले वेलोसिटी किसकी लिखेंगे लाइट की, कहाँ पर? वैक्यूम में या एयर में, और बाद में लिखने का तरीका समझिएगा, ए एन जी मतलब लाइट कहाँ से कहाँ जा रही है? एयर से ग्लास में जा रही है। तो पहले स्पीड कहाँ किस में लिखी जाएगी? एयर में, फिर ग्लास में। तो लिखिए absolute refractive index, the ratio of the speed of light, the ratio of the speed of light, the ratio of the speed of light in vacuum. Vacuum की स्पेलिंग क्या लिखेंगे? V A C W M, not V A double C. The ratio of the speed of light in vacuum to the speed of light in medium, vacuum to the speed of light in medium is known as absolute refractive index, <clears throat> absolute refractive index of the medium. <clears throat> अब मीडियम को फिलहाल हम क्या मान रहे हैं? Glass, denoted by A N G. अब आप A M A N M लिख सकते हैं, ठीक है, लेकिन आप मीडियम को ग्लास लिख दो ना, तो सी अपान वी. अब देखो, आप ये जानते हो कि लाइट की स्पीड सबसे ज़्यादा कहाँ होती है? वैक्यूम में। तो हम जानते हैं कि as C is greater than V, ये हम जानते हैं हमेशा, क्योंकि लाइट स्पीड ऑफ लाइट ज़्यादा तेज़ से चल नहीं सकती, वैक्यूम में सबसे ज़्यादा तेज चलती है। तो यानी कि ए एन जी की वैल्यू वन से हमेशा बड़ी होगी। इसका मतलब हो गया किसी भी मीडियम का एन जो होता है, मैं एन जी की बात नहीं कर रहा हूँ, किसी भी मीडियम का एन किसके रेस्पेक्ट में? एयर के रेस्पेक्ट में, is always greater than one, one से बड़ा होता है एयर के रेस्पेक्ट में, ठीक है। तो ये आपका हो गया एब्सोल्यूट refractive index, ठीक है, नोट करें। अब एक बात और देख लीजिए, इसमें देख ही लीजिए, नोट लगा दीजिएगा।
जरा समझिएगा। मान लिया हम वाटर का refractive index निकालना चाहते हैं, absolute refractive index of water निकालना चाहते हैं, तो लाइट कहाँ से कहाँ ले जानी पड़ेगी? वैक्यूम से वाटर में। तो अगर मैं निकालूं कि ए म्यू वाटर, तो आप समझ गए ना लाइट कहाँ से कहाँ जा रही है, एयर से वाटर में। तो लाइट क्या फॉर्मूला होगा? Speed of light in air upon speed of light in water. हम वी डब्ल्यू मान लें, कुछ इंडिकेट करना पड़ेगा ना उसके लिए, सफिक्स में डब्ल्यू लिख दें, ठीक है। और हम लिखना चाहें ए म्यू, एक्चुअली में म्यू की आदत पड़ी हुई है इसलिए आप म्यू ही लिखिए, वो हमारी आदत अब पड़ गई है म्यू की। ए म्यू जी, हम म्यू ही लिख रहे हैं, आप एन को म्यू बना लो, ए म्यू जी। तो लाइट कहाँ से कहाँ जा रही है, कहाँ से आई है, कहाँ को जाएगी ये लाइट रे? एयर से आई है, ग्लास में जाएगी ये लाइट रे। तो क्या लिखेंगे? Speed of light in vacuum upon speed of light in glass. अब जरा समझिएगा, अभी इधर की हम बात नहीं कर रहे हैं। अब हम चाहते हैं कि लाइट कहाँ से कहाँ जाए, वाटर से ग्लास में जाए। कैसे? ग्लास उठाइए, मतलब प्रिज्म जो भी लेंस जो भी है उसको पानी में डाल दीजिए। अब उस प्रिज्म के चारों तरफ का मीडियम क्या है? तो अल्टीमेटली लाइट को जाना पड़ेगा तो कहाँ से होकर जाएगी? वाटर से किस में जाएगी, यानी कि ग्लास में जाएगी। तो अगर आपको वाटर के रेस्पेक्ट में ग्लास का इंडेक्स निकालना है, वाटर के रेस्पेक्ट में ग्लास का इंडेक्स निकालना है, तो लाइट किधर से किधर ले जाना पड़ेगा? वाटर से ग्लास में। तो नियमता पहले वेलोसिटी कहाँ लिखनी पड़ेगी? वाटर में। पहले लिखनी पड़ेगी वाटर में, और फिर कहाँ लिखनी पड़ेगी? ग्लास में। अब चूंकि हमको इससे रिलेट करना है ना, अभी फॉर्मूला बनेगा वो अलग की बात है, इससे रिलेट करना है ना, तो थोड़ा सा दिमाग लगाइए जरा, इसको क्या करें यही आ जाए। देखो नहीं नहीं एक मिनट, हम ये लाना चाहते हैं, इसी में कुछ अमेंडमेंट करना चाहते हैं हम। देखो अगर इसमें सी अपान वी जी कर दें और C upon C upon V W कर दें, कर सकते हैं ना। ये शायद उल्टा आ रहा है क्या? नहीं नहीं सही आ रहा है। इसको सॉल्व करेंगे, एयर से वाटर में गया था, यहाँ पर वाटर से ग्लास में गया है, तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये ऊपर आएगा ना। ये वेलोसिटी कहाँ पर है? ये ये क्या लिखा है? ये यही लिखा है ना, ये यही लिखा है ना। ये क्या चीज लिखी है? ए म्यू जी, यानी ये लिखा है ए म्यू जी, ये लिखा है ए म्यू डब्ल्यू, ये लिखा है ना। क्या आपने देखा? ये तो वेलोसिटी के टर्म में था। अगर refractive index के टर्म में लिखें, लाइट कहाँ से कहाँ जा रही है? वाटर से ग्लास में, तो पहले किसका इंडेक्स लिखेंगे ऊपर?
जहां जा रही है और अपान में जहां से जा रही है। वेलोसिटी के टर्म में तो हम कहेंगे पहले जहां से जा रही है उसकी वेलोसिटी, बाद वाले की अपान में लिख दो। यहाँ पर जिसमें जा रही है उसका इंडेक्स पहले लिखेंगे और जिससे जा रही है उसका इंडेक्स बाद में लिखेंगे। बात समझ में आएगी नहीं आएगी? थोड़ा याद भी करने के लिए होता है ना कैसे लिखा जाएगा, नोट करिए इसको। अब देखिए चूंकि यहाँ पर किसी एक के रेस्पेक्ट में दूसरे का इंडेक्स निकाल रहे हैं, एब्सोल्यूट नहीं निकाले। जब एब्सोल्यूट निकाल रहे थे तो यहाँ डब्ल्यू वाटर दादा था, क्योंकि लाइट कहाँ से कहाँ जा रही थी, एयर से वाटर में जा रही है। एयर की बात, एयर मतलब हाँ सबकी दानी है, उनकी बात सब मान लेता है, लेकिन यहाँ वाटर से ग्लास में जा रहा है, तो इसको हम रिलेटिव refractive index भी कहेंगे। इसको क्या कहेंगे? रिलेटिव refractive index भी कहेंगे इसको, सापेक्ष अपवर्तनांक कहा जाता है, ठीक है, रिलेटिव refractive index. वहां पर आपका एब्सोल्यूट था, ठीक है, ये रिलेटिव refractive index कहा जाता है। किसी एक के रेस्पेक्ट में दूसरे का इंडेक्स, वाटर के रेस्पेक्ट में ग्लास का इंडेक्स, इंडेक्स बोले तो refractive index, ठीक है। तो हम वाटर के रेस्पेक्ट में ग्लास का refractive index कहेंगे, तो लाइट कहां से ले जाएंगे? वाटर से किस में ले जाएंगे? ग्लास में। पहले किसका इंडेक्स लिखेंगे? ग्लास का, जिसमें जा रही है, और अपान में जिससे जा रही है। ध्यान रखिएगा, बहुत टेक्निकल चीजें हैं, तो नोट करिए। नेक्स्ट लिखिए लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन, रिफ्रैक्शन के नियम। तो पहले तो डायग्राम आप बनाएंगे, डायग्राम में कुछ लिखने की जरूरत नहीं है। ये जानते हैं कि ये आपका मीडियम डिवाइडर है, जो मीडियम को, ये इंटरफेस समझिए, मीडियम का इंटरफेस जहां से मीडियम चेंज होता है। ये मीडियम वन है, ये मीडियम टू है, ये लाइट इंसिडेंट हुई और ये रिफ्लेक्ट हो गई। वो वो रेयरर है, डेंसर है, वो अलग की बात है, वो दिख रहा है वो अलग चीज़ है, ठीक है। पहला नियम क्या है यहाँ पर लिखिए, फर्स्ट लॉ। जो रिफ्लेक्शन का फर्स्ट लॉ था वो क्या था? लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन में पहला नियम क्या बताया गया था? बचपन से बताया गया।
लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन में रिफ्लेक्टेड रे और इंसिडेंट रे और नॉर्मल लाइट।
पहले रिफ्लेक्टेड रे आएगी, फिर इंसिडेंट रे आएगी, पहले रिफ्लेक्ट हो जाएगी फिर आएगी Reflected ray.
इंसिडेंट रे और reflected ray and normal.
देखो वहां पर क्या था, incident ray, reflected ray and normal at the point of incidence lies at the same plane, वही था ना, वहां वही यहां पर भी है। क्या कहेंगे? Incident ray, refracted ray, normal at the point of incidence lies on the same plane. देखिए पहला नियम, the incident ray, आपतित किरण, अपवर्तित किरण और आपतन बिंदु पर अभिलंब तीनों एक ही तल पे होते हैं। नहीं मतलब Hindi में बता रहे हैं। Incident ray, refracted ray and normal at the point of incidence and normal at the point of incidence lies on the same plane.
ठीक है, lies on the same plane, ये पहला नियम हो, हो था यहाँ पर, ठीक है। देखिए दूसरा नियम जो हमारा रिफ्लेक्शन का था वो था angle of incidence is equal to angle of reflection, आपतन कोण परावर्तन कोण, वो रिफ्लेक्शन की बात हो रही थी। रिफ्लेक्शन में क्या हो रहा है देखिए, कहते हैं किसी किन्हीं दो मीडियम के लिए, पहले क्या फिक्स किया मीडियम, और किसी गिवन कलर के लिए। अब बढ़िया सी बात, कलर वर्ड ही हमने यूज किया है, ठीक है। कलर को डिसाइड कौन करता है उसके बारे में बाद में बात करेंगे कि कलर का डिसाइडिंग फैक्टर कौन होता है, वेवलेंथ डिसाइड करती है या फ्रीक्वेंसी डिसाइड करती है, ये अभी बात नहीं करेंगे। अभी हम जब बात करेंगे तो अपने आप आपको आप उत्तर दे दोगे हमको, लेकिन अभी बात नहीं करेंगे। लेकिन जब बात करेंगे तब जब हम वेव थ्योरी पढ़ाते तब बात हो पाएगी, फिलहाल तो अभी बात कर लेंगे थोड़ी देर बाद, ठीक है। तो किन्हीं दो मीडियम के लिए और किसी गिवन कलर ऑफ लाइट के लिए, ठीक है, sine of angle of incidence और sine of angle of refraction का जो रेशियो होता है वो हमेशा कांस्टेंट रहता है, ठीक है। तो लिखिएगा for any two media, for any two media, media लिखिएगा, गोदी मीडिया लिख देना, नहीं लोग लोग अपने आप गोदी लगा देते हैं। गोदी मीडिया क्यों कहते हैं उसको? सरकार की गोद में जो बैठती है जाकर के उसको गोदी मीडिया कहता है। नहीं आप सुने कभी गोदी मीडिया क्यों यूज यूज किया जाता है? गोदी मतलब होता है जो सरकार की गोद में जाके बैठ जाए। गोद में जाकर के मतलब सरकार ने कहा ये ये देखो ये सोने की पेन, सोने की पेन है, हाँ ये सोने की पेन सरकार ने सबको दी, देखो सोने की पेन, देखो ये देखो सोना, ये देखो ये काले कलर का सोना होता है, मतलब वो वही कहे जो सरकार। तो आप मीडिया लिखिए, गोदी मीडिया नहीं लिखिएगा, इसलिए उसको गोदी मीडिया कहा जाता है। वो सब सब जगह होता है, जहाँ भी होता है हर जगह की बात है। लिखिए for any two media and for a given colour of light, for a given colour bracket लिखो वेवलेंथ। तो कलर डिसाइडिंग कौन होता है? वेवलेंथ। अभी हम सिद्ध करेंगे, बता देंगे कैसे होती है। सिद्ध का मतलब एक्सपेरिमेंट नहीं करके, वो लॉजिक से। Given wavelength, the ratio of the sine of incidence, the ratio of the sine of incidence मतलब इंसिडेंट एंगल का साइन, ब्रैकेट लीजिएगा sine i, the ratio of the sine of incidence bracket to sine i to the sine of angle of refraction bracket में sine r, sine r is constant. Angle of refraction, sine of angle of refraction bracket लिखिए sine r is constant,
म्यू भी लगा सकते हैं साइन।
हमने जो बोला उतना लिखिएगा, हमने म्यू बोला तो जब बोले उतना लिखिए ना, जब पूरी बात बोल लें फिर जब ना वो जो ना बोले वो बताओ आपने ये क्यों नहीं बोला, ठीक है। Is constant, क्या कहा उन्होंने? ये कहा गया कि किसी भी दो मीडियम के लिए मीडियम फिक्स कर दिए, अगर ये ग्लास है, ये एयर है, ये ग्लास है, ये वाटर है, जो भी है, किन्हीं दो मीडियम के लिए और किसी गिवन वेवलेंथ ऑफ लाइट के लिए, मतलब वेवलेंथ चेंज नहीं कर रहे हैं हम, यानी कलर फिक्स कर दिया हमने, तो sine of angle of incidence sine i और sine of angle of refraction का रेशियो उन्होंने क्या कहा, कांस्टेंट होता है। और ये किसके इक्वल होता है? ये एक मीडियम के रेस्पेक्ट में दूसरे मीडियम का refractive index होता है, यानी कि ये refractive index होता है किसका, एक मीडियम के रेस्पेक्ट में दूसरे मीडियम का, वन म्यू टू। मतलब लाइट कहां से जाएगी, ये इंडेक्स किसका है, जहां लाइट जा रही है, किसके रेस्पेक्ट में, याद रहेगा ना किस कहां से कहां जा रही है। तो ये आपका नोट करिए इसको, और this is called Snell's law, इसको हम स्नेल्स लॉ कहते हैं, ये स्नेल का नियम है, स्नेल्स लॉ, ठीक है। इसको इक्वल टू कर दीजिए V V one upon V two, ये दोनों मीडियम की वेलोसिटी के रेशियो के बराबर होता है, ठीक है। पहले किसका वेलोसिटी लेंगे, जिससे लाइट जा रही है, इंडेक्स उल्टा होता है। हमने जब डब्ल्यू एन जी लिखा था तो पहले किसका इंडेक्स लिखा था, ग्लास का, अपान में वाटर का, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है, जिससे लाइट जा रही है उसकी वेलोसिटी, उसमें स्पीड ऑफ लाइट, अपान जिसमें जा रही है उसमें स्पीड ऑफ लाइट, ठीक है। कभी कभी आता है कि रिफ्रैक्शन का कॉज क्या होता है, हम लिखवा नहीं रहे, तो because the speed of light in different medium is different, अलग अलग मीडियम में स्पीड ऑफ लाइट डिफरेंट होती है। मैं एक प्रैक्टिकली समझ, आप स्पीड ऑफ लाइट हैं, आप चल रहे हैं वहाँ चले जा रहे हैं मोटरसाइकिल से, साइकिल से ही समझ लो, और अब एकदम से भीड़ में आ गए, तो प्रैक्टिकली आप थोड़ा सा अपने आप को स्पीड स्लो कर लेंगे ना। बोले हम तो नहीं करेंगे, हम तो नब्बे की रफ्तार है तो है, <laughs> हॉर्न बजाएंगे हम, तो बजाओ। तो लाइट भी कहती है, लाइट कहती है अगर नॉर्मली आप लाइट को गिराइए, ठीक है, तो लाइट रिफ्लेक्ट नहीं होती और सीधे चली जाती है। अगर आप बिल्कुल बीच सड़क पे बाइक रख लीजिए और स्टार्ट कर दीजिए, सौ की रफ्तार से नीचे रफ्तार नहीं आएगी, तो अपने आप हॉर्न बजाते जाओ, सामने वाला हटता जाएगा। अब वाला की बात नहीं हटा तो आप भी हट जाओगे, ठीक है। लेकिन बहुत अच्छा बाइक चलाते थे भाईजान, <laughs> लेकिन वो एक अलग बात है।
थे थे अब तो थे ही तो होगा, उसमें क्या है। अब सौ की रफ्तार में कहा अगर भाईजान जरा सा जरा सा गड़बड़ हो गया तो भाईजान तो भाईजान रहे, भाई रहे, जान चली गई <laughs> ऊपर। तो यानी कि कभी कभी आया थी रिफ्रैक्शन का कॉज क्या होता है, तो आप कहेंगे because the speed of light in different medium is different, that's why refraction takes refraction takes place, इस वजह से रिफ्रैक्शन होता है। समझ में आ गई बात? अच्छा, अब एक नोटिंग लिख लीजिए पहली बात कि रिफ्रैक्शन के दौरान लाइट का हर नेचर चेंज हो जाता है, लेकिन एक नेचर है जो चेंज नहीं होता, फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होती। तो एक नोट लिखिएगा, when light goes from one medium to other, when light goes from one medium to other, then frequency of light does not change. Frequency of light does not change. अब मैं सिद्ध करने जा रहा हूं कि लाइट वेवलेंथ पे डिपेंड करती है या फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करती है। सॉरी, कलर कलर वेवलेंथ पे करता है या फ्रीक्वेंसी पे करता है। ठीक है, कलर जो होता है वो वेवलेंथ चेंज होने चेंज होता है नहीं होता है, वो तो ज़रा समझने की कोशिश करिए, उल्टा तो नहीं बोल गए हम, पहले पूरी बात समझ लीजिएगा। देखिए, जब लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो वेवलेंथ चेंज हो जाती है। जब लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम जाती है तो वेवलेंथ चेंज हो जाती है। मैं शायद उल्टा बोल गया था, कलर को इसमें लिखा है वेवलेंथ, कलर डिसाइडिंग फैक्टर कौन था वही हम बोल रहे हैं, अभी बता रहे हैं। कहीं कहीं वेवलेंथ लिखा जाता है लेकिन मेन फ्रीक्वेंसी साइड डिसाइड करती है, अभी हम बता रहे हैं। देखिए, आपने बाहर एक रेड कलर का बल्ब जलाया, ठीक, उस रेड कलर की कुछ वेवलेंथ होगी, वो लाइट पानी के अंदर गई, वेवलेंथ चेंज हो गई। जब वेवलेंथ चेंज हो गई तो वो चेंज्ड वेवलेंथ किसी और कलर की होगी, नहीं, नियमतः कलर चेंज हो जाएगा ना। तो पानी के अंदर से अगर आप उस बल्ब को देखो तो कलर चेंज हो जाता है क्या? लाल कलर ही दिखाई पड़ता है ना, सही कह रहा हूं ना? दूसरी तरीके से समझिएगा, पानी के अंदर एक एल ई डी जल रही है रेड कलर की, और पानी के बाहर से आप उसको देख रहे हो तो आपको कौन से कलर कौन सा कलर दिखाई पड़ेगा? रेड ही दिखाई पड़ेगा। हाँ, रेड है तो लाल दिखाई पड़ेगा और लाल है तो रेड दिखाई पड़ेगा, है ना, वही बात है। तो यानी कि पानी के अंदर से लाइट जब निकली होगी और वो निकल के बाहर आई होगी तो उसकी वेवलेंथ चेंज हो गई होगी। क्या नहीं चेंज हुआ होगा और क्या नहीं चेंज हो रहा है यहाँ पर? कलर। तो कलर को डिसाइड कौन करता है? वेवलेंथ तो नहीं करती। कुछ केसेस में वेवलेंथ मानी जाती है कि कलर को डिसाइडिंग कौन है? वेवलेंथ। कुछ पर्टिकुलर केस होते होंगे, लेकिन कलर को कौन डिसाइड करता है?
ये हम नहीं सिद्ध कर रहे हैं, ये प्रैक्टिकली अब सिद्ध हो रहा है कि अगर पानी के अंदर कोई बल्ब है रेड कलर का, उसकी कुछ वेवलेंथ है, वहाँ से लाइट बाहर निकल के आई तो अल्टीमेटली उसकी वेवलेंथ चेंज हो जाएगी, हो जाएगी तो हो जाएगी, ठीक है। और जब चेंज हो जाएगी तो नियमतः कलर चेंज होना चाहिए। अगर वेवलेंथ पर कलर डिपेंड करता है तो कलर चेंज होना चाहिए, लेकिन पानी के बाहर से देखोगे तो कैसा कलर दिखाई पड़ेगा? वही दिखाई पड़ेगा, यानी वेवलेंथ चेंज होने से कलर चेंज नहीं हुआ, तो फ्रीक्वेंसी के चेंज होने से कलर चेंज होता है, ठीक है। लेकिन कहीं कहीं पर वेवलेंथ को माना गया है कुछ पर्टिकुलर केसेस में, इसलिए यहाँ पर हमने कलर लिखाया तो यहाँ वेवलेंथ लिखाई गई है, ठीक है। अब कॉज समझ में आ गया। एक लिखिए principle of reversibility. Principle of reversibility बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट इसमें बताने जा रहे हैं। प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी, रिवर्सिबिलिटी उत्क्रमणीयता का सिद्धांत लिखा होगा उसमें। हम्म पहले तो समझिए ये लफड़ा क्या है और फिर ये लफड़ा क्यों है, दोनों बातें मैं एक साथ समझा रहा हूं, देखो ध्यान से। जैसे ये मीडियम वन है और ये मीडियम टू है, वो कैसा भी हो, डेंसर हो रेयरर हो, जो भी है, ये नॉर्मल है और एक लाइट रे यहां गिरी, एंगल ऑफ इंसिडेंस आई, और ये रिफ्रैक्ट होकर के इस मीडियम में आ गई, एंगल ऑफ इंसिडेंस are, ठीक है। तो लाइट किस मीडियम से किस मीडियम में जा रही है? वन, हमने रेयरर थोड़ी बोला है, वो दिख गई अलग की बात है। तो आप लिखेंगे when light ray goes, when light ray goes from medium one, from medium one to medium two। जब मीडियम वन से मीडियम टू में लाइट जाती है तो स्नेल्स लॉ क्या कहता है? बाई स्नेल्स लॉ क्या कहता है? वो कहता है कि sine i upon sine r is equal to one mu two. सही कह रहा हूं मैं? ठीक है। अब जरा देखिए ध्यान से, हमने इस लाइट रे के रास्ते में नॉर्मली एक मिरर लगा दिया, नॉर्मली लगाया हमने, तो ये मिरर क्या करेगा? इसको रिफ्लेक्ट करेगा किस डायरेक्शन में? जहां से आया था उसी रास्ते में। तो लाइट उसी रास्ते को रिट्रेस करके वापस जाएगी। मतलब रिफ्लेक्शन हमने किया, लेकिन मिरर किधर रखा हमने? नब्बे डिग्री पे। तो नब्बे डिग्री पे मिरर क्या करता है? लाइट को उसी रास्ते वापस कर देता है। तो आप लिखेंगे when the light ray reflect back, when the when this light ray Reflect back, reflect back. जब ये रिफ्लेक्ट बैक होगी तो अब देखिए, अब लाइट किस मीडियम से किस मीडियम में जा रही है, टू से वन में जा रही है। एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या है, आर है। एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन क्या है, आई हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा। तो यानी यहाँ पर क्या आएगा, साइन are आएगा अपान साइन आई आएगा, बराबर टू म्यू वन आएगा। ये क्वेश्चन नंबर टू डाल दीजिए, पहुंचिए यहाँ तक। अब इन दोनों इक्वेशंस को मल्टीप्लाई कर दो, multiplying equation one and two. देखो ध्यान से जरा, इधर देखिए क्या होगा, इधर पहले इधर देख लीजिए, one mu two into two mu one, इधर क्या होगा, इधर आएगा sine i upon sine r into sine r upon, ये कैंसिल पेंसिल हो जाएगा ना, तो वैल्यू क्या आ जाएगी इधर, वन आ जाएगी ना। तो यानी क्या प्रूफ हुआ, प्रूफ हो के ये आया कि one mu two into two mu one is equal to one हो गया, तो यानी कि one mu two is equal to one upon two mu one, ये प्रूफ हुआ। पहले इससे नोट करें फिर बात करें कि ये लफड़ा क्या है। पहले इसका मतलब समझ लीजिए फिर हम बात करें। देखिए, अगर ग्लास का refractive index दिया है, दिया गया है refractive index of glass one point five, किसके रेस्पेक्ट में दिया होगा, लाइट कहाँ से कहाँ जा रही होगी, एयर से ग्लास में जा रही होगी। यानी कि आप अगर वन पॉइंट फाइव दिया है तो वो ए म्यू जी दिया है वन पॉइंट फाइव, ठीक है। अब प्रॉब्लम ये है कि मान लिया ये पेपर वेट है, इसके अंदर कलर्स दिखाई पड़ रहे हैं, कैसे दिखाई पड़ रहे हैं, बोले ऐसे दिखाई पड़ रहे हैं, वहाँ ऐसे देखा दिखाई पड़ रहे हैं, कैसे दिख रहे हैं, इसके अंदर से लाइट निकल रही होगी ना। कोई चीज़ कब दिखती है, वहाँ से लाइट गिरे और हमारी आंखों पे गिरे तो लाइट इसके अंदर से निकल रही है ना। ये ये जो चित्र बना है, ये कलर्ड, ये किसके अंदर बना, ग्लास के अंदर। तो लाइट कहाँ से कहाँ जा रही है, ग्लास से एयर में, ग्लास से एयर में। यानी मेरी रिक्वायरमेंट क्या होगी, ग्लास के रेस्पेक्ट में एयर का इंडेक्स जरूरत है, और दिया क्या होता है, एयर के रेस्पेक्ट में ग्लास का इंडेक्स। तो आप क्या करेंगे, इसको वन अपान, तो इस प्रकार से हम वैल्यू निकालते हैं, ठीक है। तो ये इसका प्रैक्टिकल, मतलब ये इसका पर्पज़ है इसको प्रूफ करने का कि ये हमारी रिक्वायरमेंट हो जाती है, ठीक है। नोट करिए।
देखिए ये है refraction through parallel multiple media, मतलब <clears throat> बहुत सारे मीडियम्स हैं और उनसे लाइट निकल रही है, ठीक है। तो कैसे क्या होगा समझिएगा। हमने कहा सपोज करिएगा, एक सेकेंड, तो देखिए हमने कहा कि सपोज करिएगा, लैंग्वेज नहीं लिख रहे हैं, नहीं ये हमने नहीं कहा, ये तीन मीडियम दिखा दिए हमने, पैरेलल मीडियम है। अभी मीडियम क्या काम कर रहे हैं क्या है वो बात की बात है, पहले मीडियम दिखा दिए। बहुत टेढ़ी मेढ़ी लाइनें खींच रही हैं इसमें, देख के बड़ा खतरनाक लग रही हैं, मतलब जो सामने हम देख रहे हैं इसमें तो लाइनें सीधी दिख नहीं रही, और दिखेंगी भी नहीं, दोबारा भी नहीं दिखेंगी। ये मीडियम वन, ये मीडियम टू, ये ऐसे ऐसे सीधी दिख रही है ना, लेकिन है नहीं, अरे ठीक है। ये मीडियम वन, ये मीडियम टू, ये मीडियम थ्री और ये मीडियम वन दोबारा, ठीक। अब लाइट क्या हुई कि फर्स्ट मीडियम में इंसिडेंट हुई और एंगल आई से, ठीक है। और अब कैसा मीडियम हो बात की बात है, वो डेंसर है रेयरर है वो अलग चीज़ है। और इसका हो गया रिफ्रैक्शन और ये एंगल हो गया आर वन, ठीक है। अब लाइट वन टू टू में जा रही है तो वन के रेस्पेक्ट में टू का जो इंडेक्स होगा उसको क्या लिखेंगे, वन म्यू टू। क्या फॉर्मूला होगा, sine I upon sine R one. अभी इसका क्या यूज है वो बात की बात है। Sine I upon sine R one पहला इक्वेशन हो गया। अब देखो ध्यान से, यहां जब लाइट अंदर एंट्री करेगी तो यहां क्या टेढ़ी मेढ़ी होगी, क्या सीधे जाएगी ना। अच्छा यहां जब गिरी तो यहां पर हमने नॉर्मल खींचा, ये एंगल कितना होगा, ये आर वन होगा क्योंकि ये आपका पैरेलल लाइन्स है ये, ठीक है। और इसका रिफ्लेक्शन हो गया मान लिया ऐसे, ठीक है, और ये एंगल हो गया आपका are to. अब लाइट कहाँ से कहाँ जा रही है, टू से थ्री में जा रही है, तो जब निकालेंगे टू म्यू थ्री तो क्या आएगा, sine R one upon sine R two, equation number two. अब देखिए यहाँ जब लाइट गिरी तो हमने ये नॉर्मल खींचा, ये एंगल कितना होगा are to. अब देखिए लाइट अगर डिफरेंट मीडियम से जाती हुई फिर उसी मीडियम में आ जाती है तो इंसिडेंट रे और इमरजेंट रे जो बाद में निकली निर्गत किरण वो आपस में पैरेलल होती है, यानी ये लाइट रे इसके पैरेलल हो जाएगी, यानी ये एंगल कितना होगा, ये एंगल आई होगा, ठीक है। तो ये थ्री म्यू वन कितना होगा, sine R two upon sine. ये बातें समझ में आई। तीनों ही क्वेश्चंस को क्या करें हम, मल्टीप्लाई कर दें। Multiplying Equation one two and जरा समझने की कोशिश करिएगा। इधर क्या आएगा, one mu two one mu two into two mu three into three mu one is equal to, इधर वन आएगा, जरा इधर मल्टीप्लाई करके देख लो, वन आएगा ना, तो ये वन हो गया। नोट करिए इसको। अब देखो ध्यान से, ये हमने क्यों प्रूफ किया, ये हमने इसलिए प्रूफ किया, बुक में दिया हुआ था, ठीक है। सुनिए ध्यान से, अगर पहला मीडियम एयर हो, दूसरा मीडियम वाटर हो, तीसरा मीडियम ग्लास हो और पहला मीडियम फिर एयर हो, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ए म्यू डब्ल्यू, यानी एयर के रेस्पेक्ट में वाटर का index into W mu g water के रेस्पेक्ट में ग्लास का index into G mu A glass के रेस्पेक्ट में एयर का index is equal to one. ज़रा प्रैक्टिकली समझिए, एयर के रेस्पेक्ट में वाटर का इंडेक्स तो होता है, होता है ना, तो ये तो ठीक, कोई बात नहीं, लिखा रहने दो। वाटर के रेस्पेक्ट में ग्लास का इंडेक्स चाहिए, क्या ग्लास के रेस्पेक्ट में एयर का लिखते हैं कि एयर के रेस्पेक्ट में ग्लास का लिखते हैं? तो ये तो आप उल्टा लिखा है ना, तो इसको उल्टा करो तो क्या कर हो जाएगा, ये ये क्या बन जाएगा, one upon A mu g हो जाएगा, नहीं हो जाएगा। तो अगर यहाँ से डब्ल्यू म्यू जी आपको निकालना हो, डब्ल्यू म्यू जी, तो क्या निकलेगा, A mu g upon A mu W. ये समझ में आई बात? पहले इसको लिखा, लाइन ना ही खींचे ज़्यादा ठीक है, नहीं तो डिजाइन बनाने के चक्कर में गंदा हो जाएगा। तो ये पहले लिखिए, फिर हम बात करें कि ऐसा क्यों लिखा हमने। ये नीचे वाला पार्ट हटा दीजिए, नहीं यही लिख डालोगे, नहीं वो क्यों लिखा उसका वो तो ठीक है, इसकी इंग्लिश में नहीं बता रहा हूँ मैं, इसका कंसेप्ट समझा रहा हूँ। अब इसका मतलब समझिए, इसकी रिक्वायरमेंट क्या है, सुनिए ध्यान से एक मिनट। लेंस का जो मटेरियल है वो ग्लास है, और आपको ग्लास का refractive index one point five दिया है। इसका मतलब क्या हुआ कि लाइट एयर से ग्लास में जा रही है, मतलब तो ये हुआ speed of light in vacuum upon speed of light in glass, ये वन पॉइंट फाइव है, ठीक है। यानी कि यूं कह सकते हैं one point five times of the velocity of light in glass is equal to c, ये मतलब ये होता है, ठीक है। अच्छा, वाटर का इंडेक्स दिया है, यानी कि वाटर में लाइट जा रही है एयर से, लेकिन एक ने क्या होती है, कैसे होगी, क्यों इसमें क्या लिखा मैथमेटिक्स में हमने वन पॉइंट फाइव का जो वी से मल्टीप्लाई किया तब सी मिला है। अब सुनिए ध्यान से, आपने लेंस को लिया और पानी में डाल दिया। अब लेंस के चारों तरफ यानी ग्लास के चारों तरफ का मीडियम क्या है, अब लाइट को वाटर से ग्लास में जाना ही पड़ेगा, नहीं जाना पड़ेगा। तो लाइट को वाटर से ग्लास में जाना पड़ेगा, तो वाटर के रेस्पेक्ट में ग्लास का इंडेक्स चाहिए ना, वाटर के रेस्पेक्ट में ग्लास का चाहिए। जबकि दिया क्या होता है, ग्लास का इंडेक्स दिया होगा और इंडेक्स मतलब refractive index, और वाटर का इंडेक्स दिया होगा, तो इसको ग्लास अपान वाटर लिख देते हैं, जिसमें जाती है उसका इंडेक्स अपान जिससे जाती है उसका इंडेक्स, ठीक है। इसका रेशियो करेंगे तब आपको डब्ल्यू म्यू जी मिलेगा। लॉजिक समझ आया क्यों क्यों किया गया, नोट करिए इसको।